आज हम आपको क्वथनांक में उन्नयन के बारे में बताएंगे कि क्वथनांक में उन्नयन क्या है। इसके पहले हमने आपको बताया था अवनमन के बारे में। तो सबसे पहले आप उन्नयन के बारे में देखिए कि उन्नयन क्या होता है। जिस प्रकार से अवनमन होता है, अवनमन मतलब कमी, उन्नयन मतलब बढ़ोतरी। किसी भी चीज़ का बढ़ना उन्नयन कहलाता है। तो बढ़ोतरी होना उन्नयन कहलाता है। और यदि हम क्वथनांक की बात करते हैं, भौतिक अवस्था में दो प्रकार की क्रियाएं होती हैं, या फिर गलनांक होगा या फिर क्वथनांक होगा। यदि हम गलनांक की बात करते हैं तो किसी ठोस को हमें गलाना है, गलाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसे हमें पिघलाना पड़ेगा। तो जो पिघलाने की क्रिया है या गलाने की क्रिया है उसे हम गलनांक कहते हैं या गलन कहते हैं। और जिस टेम्परेचर में कोई भी ठोस गलता है उस अंक को गलनांक कहते हैं। यदि हम क्वथनांक की बात करते हैं तो क्वथनांक का मतलब होता है कि कोई भी द्रव, किसी भी प्रकार का द्रव जिस ताप पर उबलता है उसे हम कहेंगे क्वथनांक। और जिस टेम्परेचर पर, उसका कोई भी टेम्परेचर हो सकता है, जिस टेम्परेचर पर, चाहे वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस हो, चाहे वो वन थाउजेंड डिग्री सेल्सियस हो, चाहे वो सोलह सौ डिग्री सेल्सियस हो, वह पदार्थ पर निर्भर करता है, उसके विलयन पर निर्भर करता है कि वह कितने ताप पर उबलेगा। तो उबलने का जो टेम्परेचर होगा, ताप होगा, उसे हम कहेंगे क्वथनांक, उबलने का ताप क्रम। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि जो क्वथनांक है या क्वथनांक में उन्नयन की क्रिया है, जब किसी भी द्रव का या किसी विलयन का क्वथनांक बढ़ जाता है किसी भी परिस्थिति में, तो उसे हम कहते हैं क्वथनांक में उन्नयन। यदि हम अवनमन की बात करते हैं तो जैसे हमने आपको बताया था हिमांक में अवनमन की बात, तो वहाँ पर क्या होता है कि हिमांक में अवनमन होता है या हिमांक में कमी आ रही है। वो क्यों आ रही है, इसके पहले हम आपको बता चुके हैं। ठीक इसी तरह क्वथनांक में उन्नयन को समझाने के लिए हम सबसे पहले विलायक लेंगे। तो इसके लिए हम एक ग्राफ तैयार करेंगे जिसमें वाष्प दाब को y position में ले लीजिए और x position में तापक्रम।
अब आपको ये ज्ञात है कि ये मान लीजिए हमने सबसे पहले विलायक लिया और यहाँ विलायक का कर्व है ए बी। एक हमने कर्व लिया विलायक के लिए, एक कर्व है ए बी। शुद्ध विलायक का वाष्प दाब अधिक होता है, ये आपको पता है। तो शुद्ध विलायक का जो कर्व है का वक्र ए बी, यहाँ पर यदि हम वाष्प दाब की बात करें तो वाष्प दाब यहाँ पर अधिकतम होगा और ये अधिकतम होने के कारण जैसे ही इसमें हम विलयन मिला विलेय मिलाते हैं, जैसे ही इस विलायक में हम विलेय मिलाते हैं तो मिले विलेय मिलाने के कारण क्या होगा, उसका वाष्प दाब कम होगा या बढ़ेगा? क्या होता है जब हम किसी शुद्ध विलायक में, शुद्ध विलायक का वाष्प दाब अधिक होता है क्योंकि उसमें कोई अशुद्धि नहीं मिली है और जो भी अणु होंगे भाप के वो सिर्फ विलायक के होंगे और वो अधिक होंगे, इसमें कोई रुकावट डालने वाला कोई भी पदार्थ इसमें मौजूद नहीं है। लेकिन जैसे ही इस विलायक में हम अवाष्पशील विलेय मिलाते हैं तो अवाष्पशील विलेय मिलाने से विलयन का वाष्प दाब कम होगा या ज़्यादा होगा? कम होगा। तो यहाँ पर आप ये दूसरा कर्व आप देखेंगे कि और जैसे मालूम है आपको कि यदि वाष्प दाब कम हो रहा है तो जब वाष्प दाब कम होता है तो उसका टेम्परेचर या वह कब उबलेगा, कम ताप में उबलेगा या अधिक ताप में उबलेगा? यदि हम विलायक की बात कर रहे हैं, विलायक के लिए हम आपको बता रहे हैं कि जब कोई भी शुद्ध विलायक की बात करें तो शुद्ध विलायक का वाष्प दाब अधिक होता है, जैसा कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं। हमने इसके पहले आपको दो प्रकार की क्रियाविधि बताई थी। एक हमने बताया था आपको उच्च क्वथन के बारे में और दूसरा बताया था हमने निम्न क्वथन के बारे में। उच्च क्वथनांक कब आता है? किसी भी विलयन का उच्च क्वथनांक कब आएगा? यहाँ पर यदि विलायक की बात कर रहे हैं हम और यदि इस विलायक को गर्म कर रहे हैं, गर्म करेंगे तो पहले उसकी भाप निकलेगी, भाप निकलने के बाद वह पदार्थ जो है, वह विलयन जो है उबलना चालू होगा। सॉरी, विलयन नहीं कहेंगे, यहाँ पर हम विलायक की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो विलायक है इसे हम गर्म कर रहे हैं, गर्म करने से इसका जो वाष्प दाब होगा वो अधिकतम होगा, क्योंकि यहाँ पर जो भाप के कण हैं उसके द्वारा द्रव की सतह पर ज़्यादा से ज़्यादा दबाव डाला जाएगा और ज़्यादा दबाव डालने से इसका क्वथनांक या उबलने का समय निम्न होगा, होगा कि नहीं? क्योंकि जब इसका वाष्पदाब अधिक है तो इसका उबलने का समय कम होगा और उबलने का समय कम होगा तो यहाँ पर हम ये बता सकते हैं कि जो वाष्पदाब है, ये वाष्पदाब के लिए माना जाता है कि कोई भी विलयन यदि उबल रहा है तो वो कब उबलता है? जब वायुमंडलीय दाब के बराबर उसका वाष्पदाब हो जाता है। तो क्वथनांक का मतलब होता है कोई भी विलयन या विलायक की बात यदि हम कर रहे हैं तो यदि विलायक उबल रहा है तो उबलने के लिए जैसे ही उसका ताप वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है तो वह उबलना चालू हो जाता है, जिसे हम क्वथनांक कहते हैं। क्योंकि यहाँ पर जो वाष्प दाब है विलायक का, वह वाष्प दाब अधिकतम है और जब वाष्प दाब अधिकतम होगा तो इसका जो क्वथनांक होगा वो निम्नतम होगा। और जैसे ही हम इसमें विलेय मिलाते हैं, मान लीजिए हमने इसमें अवाष्पशील विलेय मिलाया, अब इस विलायक में अवाष्पशील विलेय मिलाया, अवाष्पशील विलेय मिलाने से क्या होगा? पहली कंडीशन में आपने देखा कि जब शुद्ध विलायक को आपने उबाला, गर्म किया उसे, तो जो उसका वाष्प दाब था वो अधिकतम था। जब वाष्प दाब अधिकतम था तो उसका क्वथनांक क्या हुआ? निम्न क्वथनांक। और जब निम्न क्वथनांक था तो उसके लिए कर्व हमने लिया यहाँ पर ए बी, क्योंकि इस टेम्परेचर पर यहाँ पर जो वायुमंडलीय दाब है उस वायुमंडलीय दाब के बराबर इसका क्वथनांक है, एक एटमॉस्फेयर, एक वायुमंडलीय दाब के बराबर है। तो यहाँ पर आप इसके लिए जो कर्व ले रहे हैं, मान लीजिए ये कर्व जो है यहाँ पर आ रहा है, तो इसलिए इसको आप इस प्रकार से कर्व दे सकते हैं। लेकिन जैसे ही हम इस विलायक में विलेय मिला देते हैं, अवाष्पशील विलेय, तो अवाष्पशील विलेय मिलाने से क्या होगा? जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जो अवाष्पशील विलेय है वो विलायक के अणुओं को वाष्पीकृत होने से रोकता है। इस प्रकार से हमने पिछले पीरियड में आपको बताया था, इस प्रकार से ये वाष्पित होने से इसको रोक रहा है और वाष्पित होने से रोकने के कारण इसके वाष्प दाब में कमी आ जाती है। और जब वाष्प दाब में कमी हो जाएगी तो उसका क्वथनांक कम होगा या ज्यादा होगा, उच्च क्वथन होगा या निम्न क्वथन होगा? उच्च क्वथन होगा, उसका क्वथनांक बढ़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर वाष्प दाब कम है और वाष्प दाब कम होने के कारण यहाँ पर हम यदि विलयन का लें, विलयन के लिए वक्र लें, तो उसका वक्र इसकी अपेक्षा ज्यादा होगा। यहाँ पर इसका वाष्प दाब कम है और विलयन का वाष्प दाब क्या होगा, ज्यादा होगा। तो इस प्रकार से इसको कर्व हम यहाँ पर तो ये शुद्ध विलायक के लिए है टी जीरो बी और यहाँ पर टी बी। तो टी बी बी क्या है यहाँ पर? यदि हम विलयन का वक्र लें तो इसे आप विलयन लिख सकते हैं। विलयन, ये विलयन है क्योंकि इसमें अवाष्पशील विलयन मिला दिया है और विलयन का वक्र है जिसको हमने ए बी दिया है, तो इसे आप सी डी दे दीजिए इस प्रकार से, और यहाँ पर आप लिख दीजिए सी डी। अब यहाँ विलयन के संगत जो इसका तापक्रम है वो क्या होगा? टी बी होगा। विलयन का क्वथनांक, तो विलयन का क्वथनांक क्या होगा? उन्नयन होगा कि अवनमन होगा? विलयन का क्वथनांक उन्नयन होगा। तो यहाँ पर जो क्वथनांक है वो उन्नयन है, ये है टी बी। और यहाँ विलायक का विलायक का क्वथनांक, यहाँ विलायक का क्वथनांक कम है और ये क्वथनांक है टी जीरो बी। इस प्रकार से आप इसको दे सकते हैं। तो यहाँ पर जो उच्च क्वथन हो रहा है, ये उच्च क्वथनांक, यहाँ जो विलायक है उसका वाष्पदाब अधिक है, वाष्पदाब अधिक होने के कारण इसके क्वथनांक में कमी आ जाती है और जैसे ही हम अवाष्पशील विलेय मिलाते हैं तो इसके क्वथनांक में वृद्धि हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर जो वाष्पदाब है ये कम हो रहा है। यहाँ वाष्पदाब अवाष्पशील विलेय मिलाने के कारण वाष्पदाब में कमी आती है। तो वाष्पदाब में जो कमी आ रही है और वाष्पदाब में कमी आएगी तो यहाँ इसका क्वथनांक बढ़ जाएगा और ये जो क्वथनांक में बढ़ोतरी हो रही है इसे ही हम कहते हैं उन्नयन। तो क्वथनांक में उन्नयन वाष्पदाब में कमी का द्योतक है। यदि वाष्पदाब में कमी होगी तो ही क्वथनांक में उन्नयन होगा। तो क्वथनांक में उन्नयन इसलिए हो रहा है क्योंकि जैसे ही हम विलायक की बात करें तो विलायक विलायक की यदि हम बात करें तो विलायक का जो वाष्प दाब होता है वह अधिक होता है और अधिक होने के कारण उसका क्वथनांक विलयन की अपेक्षा कम हो जाएगा। तो इसमें कुछ पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। मैं फर्स्ट पॉइंट आप दे सकते हैं कि जो ए बी वक्र है वह सी डी वक्र से कम होगा। इसका वाष्प दाब, विलायक का वाष्प दाब अधिकतम होने के कारण इसका क्वथनांक निम्न होता है। इसलिए हम विलयन बनने के बाद जैसे हम विलायक पर विलायक में विलेय मिलाते हैं तो विलेय मिलाने से बनने वाला जो विलयन होता है उसके वाष्प दाब में कमी आ जाती है और जब वाष्प दाब में कमी आ जाती है तो उसका क्वथनांक उच्च हो जाता है। तो इसे आप बता सकते हैं कि वाष्प दाब में होने वाली कमी से कोई भी विलयन अपने क्वथनांक में वृद्धि करता है और क्वथनांक में वृद्धि वायुमंडलीय दाब के बराबर होती है। तो वायुमंडलीय दाब जैसे ही कोई विलयन उबलता है तो उसका दाब जो है वायुमंडलीय दाब के बराबर होगा, चाहे वो बारह सौ डिग्री सेल्सियस में हो। जैसे आप लोहे की बात करते हैं, यदि लोहे को आपको गर्म करना है तो पहले आपको उसको पिघलाना पड़ेगा, उसका गलनांक आएगा, गलनांक आने के बाद उसको हम उबालेंगे तो उबलने का जो समय होता है वो बारह सौ से ऊपर होता है, लगभग सोलह सौ डिग्री सेल्सियस के ऊपर भी हो सकता है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि सभी विलयन के लिए अलग अलग क्वथनांक होता है। ऐसा नहीं है कि हम हम ये कह रहे हैं कि जो जल है, जल का जो क्वथनांक होता है आप सभी को पता होगा, जल का क्वथनांक सौ डिग्री सेल्सियस होता है। ये फिक्स है कि सौ डिग्री सेल्सियस में उसका जो ताप होता है वो एक वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है, तभी वह उबलना चालू हो जाता है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि जो क्वथनांक में उन्नयन है, ये क्वथनांक में उन्नयन भी किसके बराबर होगा, डेल्टा टी बी, जो क्वथनांक में होने वाला जो परिवर्तन है डेल्टा टी बी बराबर समानुपाती मोललता के। तो मोललता का मान आपको पता ही है कि मोललता क्या होती है। एक हज़ार ग्राम विलायक में विलेय के मोलों की संख्या कितनी मात्रा में विलेय उसमें मिलाया है, जिसकी वजह से उसके जो वाष्प दाब में कमी आ रही है और वाष्प दाब में कमी के कारण क्वथनांक में कितनी बढ़ोतरी हो रही है, यह डिपेंड करता है उस विलेय की मात्रा पर, विलेय के मोलों की संख्या पर। तो यहाँ पर इसलिए हम डेल्टा टी बी बराबर डेल्टा टी बी समानुपाती एम लिखते हैं। एम का मतलब है मोललता।
अब यहाँ समानुपाती चिन्ह को हम हटा दें तो डेल्टा टी बी बराबर K B M, K B into M हो जाएगा। इसे आप समीकरण एक दे सकते हैं। तो यहाँ इसे हम यदि हमको मोललता निकालनी है तो मोललता निकालने के लिए मोललता को हम बाहर भी कर सकते हैं। तो m बराबर डेल्टा टी बी बटे के बी हो जाएगा। तो यहाँ डेल्टा टी बी का मतलब क्या होता है, किसे कहते हैं हम डेल्टा टी बी? क्वथनांक में होने वाली वृद्धि। और ये क्वथनांक में वृद्धि किसके बराबर है? क्वथनांक में वृद्धि मतलब डेल्टा टी बी का मान किसके बराबर होगा? यहाँ यदि हम बात करें डेल्टा टी बी की बात करें तो डेल्टा टी बी बराबर, यहाँ आप देखेंगे कि टी बी का मान ज़्यादा है तो यहाँ इसको टी बी को आप पहले लिखेंगे। टी बी यहाँ पर विलयन के लिए क्वथनांक है माइनस टी जीरो बी, इस प्रकार से दे सकते हैं आप। तो यहाँ पर जो टी जीरो बी है ये विलायक का मोलल क्वथनांक है, मोलल क्वथनांक उन्नयन, यहाँ पर मोलल क्वथनांक उन्नयन है जो कि विलायक के लिए है और यहाँ ये विलयन के लिए है। तो जो डेल्टा टी बी का मान है, तो डेल्टा टी बी मतलब होने वाला जो परिवर्तन है कि विलयन का क्वथनांक अधिक होता है और विलायक का क्वथनांक कम होता है। क्यों कम हो रहा है? विलायक का क्वथनांक कम क्यों है और विलयन का क्वथनांक ज़्यादा क्यों है, या क्वथनांक में उन्नयन क्यों रहा क्यों हो रहा है? तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर जैसे हम विलायक का वाष्पदाब या विलयन के वाष्पदाब की तुलना करें तो विलायक का वाष्पदाब हमेशा अधिकतम होता है और विलयन का वाष्पदाब निम्नतम होता है। तो जहाँ पर विलायक का वाष्पदाब अधिकतम है तो वहाँ क्वथनांक कम होगा और जहाँ विलयन का वाष्पदाब कम होगा वहाँ क्वथनांक अधिक होगा। तो जहाँ हम इस प्रकार से इसको दे सकते हैं कि डेल्टा टी बी बराबर T B minus T zero B. पिछली कंडीशन में हमने क्या लिखा था? हिमांक में, उन्नयन में, अवनमन में डेल्टा टी एफ लिखा था। डेल्टा टी एफ बराबर T zero F minus T F लिखा था। उल्टा है। उस कंडीशन में क्या था कि जो विलायक है उसका हिमांक ज्यादा होता है और विलयन का हिमांक कम होता है। इसलिए हिमांक में जो कमी आती है वहां पर भी विलेय के मोलों की संख्या पर निर्भर करता है कि विलेय की मात्रा उसमें कितनी है, कम है या ज्यादा है। तो विलेय, अवाष्पशील विलेय हम कितनी मात्रा में मिला रहे हैं। ठीक इसी तरह यहाँ पर भी है, यदि क्वथनांक में उन्नयन हो रहा है या क्वथनांक में बढ़ोतरी हो रही है तो वो क्यों हो रही है, इसे बताने के लिए हम यहाँ पर मोललता की ही बात करते हैं। यदि हम मोललता की बात कर रहे हैं तो यदि हमको उसकी मात्रा निकालनी है तो मात्रा निकालने के लिए उसमें देखना पड़ेगा कि हमने उसमें कितने ग्राम मिला है अवाष्पशील विलेय, जिसकी वजह से कितनी क्वथनांक में बढ़ोतरी हो रही है या उसका उन्नयन हो रहा है या उसकी वृद्धि हो रही है। तो ये इस आधार पर हम इसे बता सकते हैं। इसीलिए ये जो कर्व होता है, विलायक का कर्व जो है ये पीछे की ओर है और विलयन का कर्व आगे की ओर है। जैसे जैसे हम वाष्पदाब देखते हैं कि उबलने का समय तो एक फिक्स रहेगा, ऐसा नहीं है कि उबलने का समय आगे पीछे हो सकता है। यदि हम यहाँ पर कोई भी विलेय मिला रहे हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पर हमने शक्कर मिलाया तो शक्कर का जो क्वथनांक होगा वो अलग होगा, जल का क्वथनांक अलग है। तो यहाँ पर यदि हम पानी की बात कर रहे हैं या शक्कर की बात कर रहे हैं या हम सोडियम क्लोराइड की बात करें तो सभी के लिए जो क्वथनांक होता है वो अलग अलग होता है और सभी के लिए जो डेल्टा टी बी है, टी बी या टी जीरो बी, इसका मान भी अलग अलग होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो डेल्टा टी बी है, डेल्टा टी बी यहाँ पर क्या है, मोलल क्वथनांक में होने वाली वृद्धि या मोलल क्वथनांक उन्नयन में होने वाली वृद्धि या उन्नयन लिख सकते हैं, बराबर के बी यहाँ क्या है, मोलल क्वथनांक उन्नयन स्थिरांक, और एम है यहाँ पर मोललता। तो जो क्वथनांक में वृद्धि हो रही है उसका मान विलेय की मोललता व क्वथनांक में उन्नयन स्थिरांक के गुणनफल के बराबर होता है। तो इस प्रकार आप इसे आगे इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। इसमें आप कुछ पॉइंट लिख सकते हैं। नंबर एक, क्वथनांक में उन्नयन विलायक में अवाष्पशील विलेय की मात्रा के बराबर होता है, बराबर होता है, या आप मोललता उसी कह सकते हैं कि एक हज़ार ग्राम विलायक में कितनी मात्रा में विलेय के मोलों की संख्या घुली हुई है। दूसरा पॉइंट आप दे सकते हैं, विलायक में विलेय मिलाने पर, विलायक में जैसे हम विलेय मिलाते हैं तो वाष्प दाब में कमी होती है या अवनमन होता है, अवनमन होता है, जिससे क्वथनांक में उन्नयन होगा जो वायुमंडलीय दाब के बराबर होगा। वायुमंडलीय जो वायुमंडलीय दाब पर उबलेगा या उबलने लगेगा। इसे आप नोट कर लीजिए, इसे आपने नोट कर लिया होगा। नेक्स्ट आगे बताते हैं आपको। नेक्स्ट नंबर लिखिए, नंबर तीन, क्वथनांक में उन्नयन के कारण विलायक का ए बी वक्र विलायक का ए बी वक्र विलयन के विलयन के सी डी वक्र से नीचे होता है। जैसा कि हम हिमांक अवनमन में देखा था हमने कि वहां पर विलायक का कर्व विलयन की अपेक्षा ऊंचा था, क्योंकि वहां पर विलायक का जो वाष्प दाब होता है वो विलायक का वाष्प दाब अधिकतम है, लेकिन हिमांक में अवनमन के कारण उसका कर्व जो है विलयन से अधिक होता है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि इसका वक्र जो है नीचे है। नेक्स्ट है क्वथनांक में उन्नयन का मान मोलल क्वथनांक उन्नयन स्थिरांक मोलल क्वथनांक उन्नयन स्थिरांक के बी व विलेय की मोललता के गुणनफल के समानुपाती होता है समानुपाती होता है। इसीलिए हम इसे क्या लिखते हैं, डेल्टा टी बी बराबर या समानुपाती एम के, जहां पर डेल्टा टी बी क्या है, यहाँ पर क्वथनांक में होने वाली वृद्धि या उन्नयन, यह समानुपाती एम के। यदि हम यहाँ पर एम को हटा दें तो ये हो जाएगा डेल्टा टी बी बराबर के बी इंटू M मोललता। तो इस प्रकार से हम इसको दे सकते हैं। यदि m का मान इकाई हो, यदि m का मान यदि m का मान एक ग्राम हो, यदि उस विलायक में हमने जो विलेय घोला है अवाष्पशील, यदि वो एक ग्राम है तो m का मान एक आ जाएगा। यदि एक ग्राम मोललता है तो उस परिस्थिति में तो डेल्टा टी बी बराबर के बी होगा। तो डेल्टा टी बी का मान के बी के बराबर कब होगा? डेल्टा टी बी यहाँ पर क्या है, क्वथनांक में उन्नयन या क्वथनांक में होने वाली जो बढ़ोतरी है वो मोलल क्वथनांक उन्नयन स्थिरांक के बराबर तभी होगा जब मोललता का मान एक ग्राम एक हजार ग्राम विलायक में घुला होगा। जैसा कि आपको ज्ञात है कि मोललता हम एक हज़ार ग्राम विलायक में जब विलेय के मोलों की संख्या को घोलते हैं, एक ग्राम रूप में यदि हम घोल रहे हैं तो यहाँ पर m का मान वन हो जाएगा और उस परिस्थिति में डेल्टा टी बी बराबर के बी होगा। तो इसे लास्ट में आप लिख सकते हैं क्वथनांक में होने वाली वृद्धि। नेक्स्ट नंबर, क्वथनांक में क्वथनांक में उन्नयन या बढ़ोतरी का मान मोलल क्वथनांक का मान मोलल मोलल क्वथनांक उन्नयन स्थिरांक स्थिरांक के बराबर तभी होता है जब मोललता एक हो या इकाई हो, ग्राम हो। तो तो इस प्रकार से डेल्टा टी बराबर टी पी बराबर के बी होगा, इस प्रकार से। तो ये हो गया आपका क्वथनांक में उन्नयन कि क्वथनांक में उन्नयन क्या है, इसे हम किस प्रकार से समझा सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप आप इसे देख सकते हैं। नेक्स्ट है, तो यहाँ आपने देखा उन्नयन क्या है और क्वथनांक में उन्नयन क्या है या क्वथनांक क्या है। नेक्स्ट है इबिलियोस्कोपिक विधि। इबिलियोस्कोपिक विधि जिसकी सहायता से क्वथनांक में उन्नयन द्वारा विलेय का आणविक द्रव्यमान ज्ञात करना। आणविक द्रव्यमान का संकेत आपको पता है, एम बी होता है, तो यहाँ पर आप एम बी लेंगे, ज्ञात करना। तो इसके लिए सबसे पहले आप देखेंगे कि आपने सबसे पहले क्या निकाला था, डेल्टा टी बी बराबर के बी इंटू एम, ये आप निकाल चुके हैं, इसे आप नंबर एक डाल दीजिए, जहां एम जहां M एक मोललता है और मोललता बराबर होता है N B N B गुणित एक हजार बटे डब्ल्यू ए। एन बी यहाँ पर विलेय के मोलों की संख्या है, एक हज़ार ग्राम है। यहाँ पर आप यहाँ पर ग्राम लिख भी सकते हैं क्योंकि यहाँ लीटर नहीं है, मोललता है तो लीटर नहीं होगा बल्कि ग्राम होगा। और जो डब्ल्यू ए है ये विलायक का द्रव्यमान है। तो यहाँ पर इसे समीकरण दे दीजिए। तो जहाँ आपको पता ही है कि एन बी का मतलब क्या होता है, एन बी किसके बराबर है, तो डब्ल्यू बी बटे एम बी होगा। द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान बटे विलेय का आणविक द्रव्यमान। इसे आप समीकरण तीन दे दीजिए। समीकरण तीन से एन बी का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण तीन से एन बी का मतलब है विलेय के मोलों की संख्या। समीकरण से एन बी का मान किस में रखना है, समीकरण दो में रखना है। दो में रखने पर, तो दो में रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एन बी एम बराबर W B upon M B गुणित एक हजार बटे डब्ल्यू ए। इसको आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि डब्ल्यू बी के नीचे जो है आप नीचे लिख दीजिए, तो इस प्रकार से इसे लिखेंगे हम एम बराबर डब्ल्यू बी गुणित एक हजार बटे एम बी गुणित विलायक का द्रव्यमान। इसे आप समीकरण दे दीजिए चार। अब यहाँ समीकरण चार से m का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण चार से m का मान किस में रखेंगे, समीकरण एक में रखने पर रखने पर ये क्या हो जाएगा, डेल्टा टी बी बराबर के बी के बी गुणित डब्ल्यू बी गुणित एक हज़ार बटे एम बी गुणित डब्ल्यू ए। इस प्रकार से इसे लिख सकते हैं। इसे आप समीकरण नंबर पाँच दे दीजिए। अब जो समीकरण पाँच है इसमें आप देखिए कि यहाँ पर जो डेल्टा टी बी है, डेल्टा टी बी को हम इस रूप में डेल्टा टी बी को यदि हम बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है, इसको बाहर निकाल लेते हैं, एम बी को हम बाहर निकालते हैं, एम बी बराबर के बी गुणित डब्ल्यू बी गुणित एक हज़ार बटे डेल्टा टी बी गुणित डब्ल्यू ए। इस प्रकार से ये उत्पन्न व्युत्पन्न हो सकता है। अब इस इसे आप समीकरण दे दीजिए, समीकरण नंबर छः, और यही समीकरण छः जो है इबुलियोस्कोपिक समीकरण है, जिसकी सहायता से हम अवाष्पशील विलेय का आणविक द्रव्यमान ज्ञात कर सकते हैं। क्योंकि यदि हम यहाँ पर आणविक द्रव्यमान ज्ञात कर रहे हैं तो आणविक द्रव्यमान में कोई सा भी विलेय हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप इसमें ग्लूकोज ले रहे हैं सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, इसका यदि आपको आणविक द्रव्यमान निकालना है तो सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि इसका आणविक द्रव्यमान आप कैसे निकालेंगे। इसके पहले मैंने आपको बताया कि आणविक द्रव्यमान कैसे निकाला जाता है। तो यहाँ पर यदि आप निकालते हैं तो छः गुणित बारह हो जाएगा ये, धन बारह गुणित एक धन छः गुणित सोलह, इसको जोड़ने से जितना आता है ये ग्लूकोज के लिए आणविक द्रव्यमान हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर हमको आणविक द्रव्यमान किसके लिए निकालना है, क्वथनांक में उन्नयन के लिए निकालना है। तो क्वथनांक में उन्नयन के लिए हमें यहाँ कुछ चीज़ें मालूम होनी चाहिए कि के बी क्या है, यदि इसका मान दिया हो, डेल्टा टी बी क्वथनांक में होने वाली वृद्धि, व डब्ल्यू बी जो इसका विलेय का द्रव्यमान है, और कितनी मात्रा यहाँ पर विलेय की द्रव्य विलायक के द्रव्यमान की मौजूद है। यदि ये सभी मात्राएं यदि हमें मालूम हो तो हम जो क्वथनांक में होने वाली वृद्धि है जिसके कारण क्वथनांक में उन्नयन हो रहा है, तो जो मोललता है, विलेय की जो मोललता है, उस विलेय की मोललता के लिए आणविक द्रव्यमान को ज्ञात किया जा सकता है। तो इस प्रकार से इस समीकरण की सहायता से हम विलेय का आणविक द्रव्यमान निकाल सकते हैं जिसके कारण क्वथनांक में उन्नयन हो रहा है। तो ये विधि कहलाती है इबुलियोस्कोपिक विधि। नेक्स्ट है, जैसे मान लीजिए आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है जिसमें केबी केबी का मान है यहाँ पर, केबी यहाँ पर क्या है, केबी क्या होता है, मोलल क्वथनांक उन्नयन स्थिरांक। इसका मान यदि दिया हुआ है एक दशमलव दो तीन गुणित दस की घात दो, ये मान दिया हुआ है। ठीक इसी तरह जो विलायक का द्रव्यमान है, विलायक का द्रव्यमान यहाँ पर आपको मान लीजिए यहाँ पर आप ले लें यहाँ सोडियम क्लोराइड, तो इसका द्रव्यमान आपको निकालना पड़ेगा कि कितना द्रव्यमान होगा। ठीक है, ये आप निकाल लेंगे सोडियम क्लोराइड का द्रव्यमान। डेल्टा टी बी इसका मान दिया हुआ है दो दशमलव चार। ठीक इसी तरह डब्ल्यू ए ये दिया हुआ है वन हंड्रेड वन हंड्रेड दिया हुआ है। तो इस प्रकार से आप इन तीनों मान को रख करके आप एम बी का मान निकाल सकते हैं। तो ये आप लोग निकाल के रखिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि क्वथनांक में उन्नयन की सहायता से हम किस प्रकार से इबुलियोस्कोपिक विधि के द्वारा विलेय का आणविक द्रव्यमान ज्ञात कर सकते हैं कि किस प्रकार से कि क्वथनांक में उन्नयन क्या होता है, क्वथनांक क्या है, वायुमंडलीय दाब क्या है, वायुमंडलीय दाब की कम या ज़्यादा होने से क्वथनांक में क्या फ़र्क पड़ेगा। तो इस प्रकार से आप इसे इस समीकरण की सहायता से आंकिक प्रश्नों के आधार पर इसे समझ सकते हैं। Thank you.
क्वथनांक में उन्नयन में हमने चार्ट में हमने आपको बताया था इस प्रकार से, जब क्वथनांक में वृद्धि होती है तो विलायक का जो कर्व है वो यहाँ होता है और जो विलयन का कर्व है वो उसके जस्ट नीचे होता है। लेकिन ये जो है एक एटमॉस्फेयर है, एक वायुमंडलीय दाब है। ये जो रेखा आपको दिखाई दे रही है, हमने आपको पिछले पीरियड में बताया था कि विलायक का जो वाष्प दाब होता है वो कम होता है। हमने बताया था विलायक का वाष्प दाब कम होता है बताया था, जो कि गलत है। मतलब शुद्ध विलायक कम होता है ये बताया था हमने, जो कि गलत है, क्योंकि आपको ये पता है कि जब शुद्ध विलायक होता है तो जो भी वाष्प दाब होगा वो वाष्पित अणुओं के कारण होगा। इसलिए शुद्ध विलायक के लिए जब वाष्प दाब अधिक होता है, क्योंकि यहाँ पर हमने जो कम बताया था वो कम जो है गलत है, और इसके स्थान पर हम यहाँ पर बताएंगे आपको कि इसका वाष्प दाब हमेशा अधिक होता है। ये भूलवश हमने यहाँ पर इसको आपको कम बता दिया था, ये वाष्प दाब अधिक होता है क्योंकि यदि किसी हम विलायक की बात कर रहे हैं, यदि यहाँ पर ये जल है या पानी है जो कि एक विलायक है, और यहाँ पर इसको यदि हम गर्म कर रहे हैं तो जो भी अणु होंगे वो विलायक के अणुओं के द्वारा वाष्प द्रव की सतह पर डाला गया दाब होगा, तो इसका मान मतलब इसके वाष्पित अणुओं का मान अधिक होगा। तो यहाँ पर विलायक का जो वाष्प दाब है वह अधिक होता है। और जैसे ही हम किसी विलायक में कोई भी विलेय मिला देते हैं, और ये विलेय कैसा होगा, अवाष्पशील। जब हम अवाष्पशील विलेय मिला देते हैं तो उस कंडीशन में इसका वाष्प दाब कम हो जाता है। तो विलायक का वाष्प दाब कैसा होगा, अधिक होगा, और विलयन का वाष्प दाब कैसा होगा, वाष्प दाब कम होगा इसका।
और इसका वाष्पदाब अधिक होगा। तो अधिक होने के कारण जब विलायक का वाष्पदाब अधिक होता है तो इसका जो क्वथनांक होगा वो कम होगा, मतलब कम समय में ये उबलेगा। ठीक इसी तरह जब हम किसी विलायक में कोई भी विलेय अवाष्पशील विलेय मिला देते हैं तो इसका वाष्पदाब तो कम होता है, लेकिन जब यह उबलने लगता है तो उबलने के लिए इसे ज़्यादा समय लगता है, इसलिए इसके जो कर्व है विलयन के कर्व को हम आगे या इसके बाद लेते हैं, क्योंकि इसका क्वथनांक क्या होगा, विलयन का क्वथनांक अधिक होगा और विलायक का क्वथनांक कम होगा। कम क्यों है? क्योंकि यहाँ वाष्पदाब अधिक है, जो हमने यहाँ पर कम बताया था वो चूंकि विलायक का वाष्पदाब अधिक होता है और विलयन का वाष्पदाब कम होता है, इसलिए विलायक का जो क्वथनांक होगा वो कम होगा और विलयन का क्वथनांक, तो यहाँ पर आप टी जीरो बी लिखेंगे और टी बी इस प्रकार से। और यहाँ पर हमने एक चीज़ और बताई थी कि जब क्वथनांक उन्नयन की सहायता से हम एम बी का मान निकालते हैं जो कि आणविक द्रव्यमान है विलेय का, तो यहाँ पर हमने इसको भूलवश मोललता कह दिया था। तो ये आप ध्यान में रखेंगे कि एम बी का मतलब मोललता नहीं होती बल्कि आणविक द्रव्यमान होता है, आणविक द्रव्यमान। और ये जो आणविक द्रव्यमान है ये किसका आणविक द्रव्यमान होगा? विलेय का। तो यहाँ पर क्वथनांक उन्नयन की सहायता से हम विलेय का आणविक द्रव्यमान निकाल सकते हैं, जिसे हम मोललता नहीं कहते बल्कि क्या कहेंगे, विलेय का आणविक द्रव्यमान कहेंगे। तो ये इस प्रकार से ये जो त्रुटियां थी इसको हम इस प्रकार से बता सकते हैं कि विलायक का जो वाष्पदाब होगा वो अधिक होगा इसलिए क्वथनांक कम होगा, और विलयन का वाष्पदाब कम होगा इसलिए उसका क्वथनांक अधिक होगा। तो ये इस प्रकार से हम एम बी और विलायक के वाष्पदाब और उसके क्वथनांक के बारे में आपको बता सकते हैं। Thank you.